तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं उत्तराखंड के सभी सूर्य मंदिर के बारे में। मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है, बताऊंगा आपको एक ट्रिक से। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। करते हैं शुरू। सबसे पहले है नंबर एक, कुलसारी का सूर्य मंदिर। कुलसारी का सूर्य मंदिर ये कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, जिसको भी आंसर पता है आप कमेंट कर सकते हैं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, चमोली। इसको ट्रिक से कैसे याद रखेंगे? देखिए वर्ड आया इसमें कुलसारी यानी कि सोरी, कुलसारी यानी कि सोरी। अब देखिए सोरी कौन बोलता है? सोरी बोलता है जिसके दिल में क्या नहीं होता, मैल नहीं होता, जिसके दिल में मैल नहीं होता। तो मैल से हो जाएगा मल यानी कि मोली यानी कि चमोली। या यूँ कह सकते हैं सोरी कौन बोलता है? जो सामने वाले का मोल जानता है, जो सामने वाले का मोल जानता है। तो मोल से हो जाएगा मोली यानी कि चमोली। नेक्स्ट है नंबर दो, कटारमल सूर्य मंदिर स्थित है। कटारमल का सूर्य मंदिर सभी जानते हैं कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर सी अल्मोड़ा में है। और अगर फिर भी आपको याद रखने में इसको दिक्कत होती है तो ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। वर्ड है यहाँ पर कटार। कटार क्या होता है? तलवार या छुरी जो होती है कटार होती है। और कटार के सहारे किसी को भी कहीं को भी मोड़ा जा सकता है, किसी को भी कहीं भी मोड़ा जा सकता है। तो मोड़ा से हो जाएगा अल्मोड़ा। नेक्स्ट है नंबर तीन, खेती खान सूर्य मंदिर। खेती खान सूर्य मंदिर। अब देखिए खेती, तो जो लोग खेती बाड़ी करते हैं, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो वो एक तरह से क्या करते हैं भाई, लोहे के चने चावना होता है। यानी खेती करना क्या होता है, लोहे के चने चावना जैसा होता है। तो लोहे से हो जाएगा लोहाघाट और चंपावत। लोहाघाट कहाँ पर है? चंपावत। तो खेती खान का जो सूर्य मंदिर स्थित है ये है लोहाघाट चंपावत में। नेक्स्ट नंबर चार, मड़ का सूर्य मंदिर। मड़ का सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही जवाब है option number C Pithoragarh. Trick से कैसे याद रखेंगे? यहाँ पर वर्ड आया मड़, तो बस मड़ को आपको रिलेट करना है गढ़ से, तो गढ़ से हो जाएगा पिथौरागढ़, यानी मड़ गढ़, गढ़ से हो जाएगा पिथौरागढ़। नेक्स्ट है नंबर फाइव, चौपाता सूर्य मंदिर स्थित है। चौपाता सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो देखिए इसका सही जवाब है option number A Pithoragarh. Trick से आप इसको कैसे याद रखेंगे? देखिए यहाँ पर वर्ड आया चौपाटा। चौपाटा को हम रिलेट करेंगे चौपट से, चौपट, चौपाटा या चौपट बात एक ही। अब देखिए कोई क्या कहता है, काम चौपट कब होता है? जब किसी का काम चलता है कैसे, थोड़ा थोड़ा। जब काम चलता है थोड़ा थोड़ा कि यार बहुत थोड़ा काम चल रहा है, पूरा काम चौपट हो गया है, पूरा धंधा चौपट हो गया है। तो चौपट होता है कब? जब चलता है थोड़ा थोड़ा, तो थोड़ा सा हो जाएगा पिथौरागढ़। नेक्स्ट है नंबर सिक्स। नंबर सिक्स है पावे का भोनादित्य सूर्य मंदिर। पावे का भोनादित्य सूर्य मंदिर। तो भोना में वर्ड आया भोना, भोना को हम रिलेट करेंगे भुने से। तो सभी देखिए जो डॉक्टर वगैरह सभी क्या कहते हैं कि भैया तला भुना ना थोड़ा खाना चाहिए, तला भुना थोड़ा खाना चाहिए, तो थोड़ा सा हो जाएगा पिथौरागढ़, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। तो पावे का भोनादित्य, भोना यानी कि भुना, और भुना खाना चाहिए थोड़ा, तो थोड़ा यानी कि पिथौरागढ़। नेक्स्ट है सेवन, भटवाड़ी का सूर्य मंदिर। वर्ड आया वाड़ी, तो हमको अपनी वाड़ी से देना चाहिए उत्तर। कैसे देना चाहिए? अच्छा अच्छा उत्तर, तो उत्तर से हो जाएगा उत्तरकाशी। तो नंबर सात है भटवाड़ी का सूर्य मंदिर और ये कहाँ पर स्थित है? उत्तरकाशी में। नेक्स्ट है नंबर आठ, पलेठी का सूर्य मंदिर। तो पलेठी को रिलेट करेंगे हम प्लेट से, और जब हम प्लेट कब यूज करते हैं? खाना खाने के लिए। तो एक बात का ध्यान रखना है, जब भी प्लेट यूज करें तो प्लेट में क्या होना चाहिए भैया? हरी सब्जी जरूर होनी चाहिए। प्लेट में हरी सब्जी जरूर होनी चाहिए। तो हरी से हो जाएगा टिहरी। तो पलेठी का जो सूर्य मंदिर स्थित है ये कहाँ पर स्थित है? टिहरी में स्थित है। नेक्स्ट है नंबर नाइन। नंबर नाइन है रमक व सुई मंदिर। रमक व सुई मंदिर, तो रमक में वर्ड आया रम, और जब कोई रम पीता है तो उसके पड़ता है भैया क्या? चपत। रम पीता है तो क्या पड़ता है? चपत। तो चपत से हो जाएगा चंपावत। चपत चंपावत। तो चंपावत के लिए क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा। रमक व सुई मंदिर कहाँ पर स्थित है? चंपावत में स्थित है, क्योंकि रम पीने पर पड़ता है चपत, चपत यानी कि चंपावत। नेक्स्ट है रम का द्वितीय सूर्य मंदिर। अब देखिए यहाँ पर भी वर्ड क्या आया? रम आया। तो मैंने आपको बता दिया जो भी रम पीता है उसके पड़ता है चपत, चपत यानी कि चंपावत। तो ऑप्शन नंबर डी इसका भी बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट है क्यार्क का सूर्य मंदिर। क्यार्क का सूर्य मंदिर, तो कोई हमसे कहता है क्या कि भाई क्या चाहिए, तो हम क्या कहते हैं भाई थोड़ी सी मदद चाहिए, थोड़ी सी मदद चाहिए। तो थोड़ी सा हो जाएगा पौड़ी, थोड़ी सा हो जाएगा पौड़ी, तो पौड़ी से हो जाएगा पौड़ी, यानी कि क्यार्क का जो सूर्य मंदिर स्थित है यहाँ कहाँ पर स्थित है? पौड़ी में स्थित है। नेक्स्ट है नंबर ट्वेल्व, घोड़ाखाल का सूर्य मंदिर। घोड़ाखाल का सूर्य मंदिर, तो ये स्थित है ऑप्शन नंबर डी नैनीताल में। ट्रिक्स आप कैसे याद रखेंगे? देखिए घोड़ा, और घोड़ा हमको देखते ही क्या भाई अच्छा लगता है, पसंद आ जाता है, अपनी आंखों से देखती, अपने नैनों से देखती, ठीक है। और जब घोड़ा चलता है रोड पर तो कैसे एक ताल की आवाज़ आती है, एक ताल की, जैसे उसकी आती है ना टप टप, तो कैसे ताल की आवाज़ आती है, ताल से हो जाएगा नैनीताल। यानी घोड़ा खाल का जो सूर्य मंदिर स्थित है कहाँ पर स्थित है? नैनीताल में। तो आज यहाँ पर जो उत्तराखंड के बारह प्रमुख सूर्य मंदिर है वो मैंने आपको इस वीडियो से बताई है। आई होप ये वीडियो पसंद आई, उसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।